नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college geography department Kannauj, आपका स्वागत करते हैं अपने YouTube channel geography with Prem में। दोस्तों, प्रमुख संगठनों की जो हम सीरीज चला रहे हैं उसमें अभी तक हमने यूएन यानी संयुक्त राष्ट्र, विश्व व्यापार संगठन के बारे में चर्चा कर ली है, ठीक है। और दोस्तों, इसके साथ साथ हमने विश्व बैंक पर भी चर्चा की थी और आज हम बात करेंगे एक नए संगठन के बारे में जो काफ़ी महत्वपूर्ण संगठन है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी World Health Organization, जिसे शॉर्ट फॉर्म में WHO के नाम से जाना जाता है। इसका नाम आप हमेशा सुनते रहते हैं। यहाँ पे WHO का लोगो दिखाया गया है। अब देख लेते हैं इसके बारे में कुछ सामान्य जानकारियाँ। दोस्तों, स्वास्थ्य के क्षेत्र में यानी स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी World Health Organization, जिसे शॉर्ट में WHO है, की जो स्थापना है वह 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। तो आपकी इसको स्थापना याद रखना है कि कब हुई थी, तो 7 अप्रैल 1948 को की गई थी। और ये किसकी विशेष एजेंसी है, तो संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है, ठीक है। दोस्तों, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी, ठीक है, और इसके सदस्य देश कितने हैं और इसके प्रमुख अंग कौन-कौन से हैं, इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर है और इसके चीफ यानी सीईओ कौन है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। इसका यानी कि WHO का जो दोस्तों मुख्यालय है वह जिनोवा यानी कि जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि स्विट्जरलैंड से सीमा बनाने वाले कितने देश हैं, यानी कितने देश स्विट्जरलैंड से सीमा बनाते हैं अपनी, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। दोस्तों, चूँकि 7 अप्रैल 1948 को विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी, इसीलिए 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के नाम से मनाया जाता है। तो ये आपको प्रमुख रूप से याद रखना है क्योंकि ये काफ़ी एग्जामों में पूछा गया है कि स्वास्थ्य दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, तो 7 अप्रैल को, ठीक है।
वर्तमान में एक सौ चौरानवे देश WHO के सदस्य हैं। यानी आपको याद होगा कि यूएन के सदस्य देश भी कितने थे? एक सौ चौरानवे थे। यानी यूएन के जितने भी सदस्य देश हैं वो सभी WHO के भी सदस्य देश हैं। ठीक है, 150 देशों में इसके कार्यालय होने के साथ-साथ इसके छह क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं। यानी 150 देशों में तो इसके कार्यालय हैं, लेकिन इसके क्षेत्रीय कार्यालय छह देशों में, यानी छह जगह हैं। इस चित्र में आपको दोस्तों WHO के क्षेत्रीय कार्यालयों को दिखाया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि पहला कार्यालय जो है वो यूएसए में है, वाशिंगटन। ठीक है, इसके बाद एक यूरोप में है जो है कोपेनहेगन में। ठीक है, आपको दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताना है कि कोपेनहेगन किस देश की राजधानी है। इसके अलावा ब्राजविल्ले, ये अफ्रीका महाद्वीप में है, और ब्राजविल्ले, ब्राजविल्ले जो एक राजधानी है दोस्तों एक देश की है, तो उस देश का नाम भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ब्राजविल्ले किसकी राजधानी है। यहाँ पर भी एक इसका कार्यालय है। इसके साथ साथ कैरो, कैरो या इसे काहिरा के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पर भी एक इसका क्षेत्रीय कार्यालय है। आपको इस काहिरा किसकी राजधानी है ये भी आपको बताना है। इसके अलावा भारत में भी एक क्षेत्रीय कार्यालय है, इसका नई दिल्ली में है। ठीक है, ये साउथ ईस्ट एशियन रीजन यानी कि जो दक्षिणी क्षेत्र का, दक्षिण एशिया क्षेत्र का जो मुख्यालय है वो इंडिया में है। इसके साथ साथ जो एक क्षेत्रीय कार्यालय आपका मनीला यानी कि फिलीपींस में है, फिलीपींस की राजधानी मनीला है, तो मनीला में भी इसका एक क्षेत्रीय कार्यालय है। तो अब आप समझ गए होंगे कि एक यूएसए में है आपका, एक ब्राजविल्ले में है, एक काहिरा में है, एक कोपेनहेगन, नई दिल्ली और मनीला इसके छह प्रमुख क्षेत्रीय कार्यालय हैं। ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों, यह एक अंतर सरकारी संगठन है तथा सामान्यतः अपने सदस्य राष्ट्रों के स्वास्थ्य मंत्रालयों के सहयोग से कार्य करता है। यानी प्रत्येक देश का अपना स्वास्थ्य मंत्रालय होता है, जैसे भारत का भी एक स्वास्थ्य मंत्रालय है। ठीक है, तो जो ये संगठन है ये विश्व के अलग-अलग जो देश हैं उनके स्वास्थ्य मंत्रालयों के सहयोग से यह कार्य करता है। WHO वैश्विक स्वास्थ्य मामलों पर नेतृत्व प्रदान करता है। जैसे आपका कोरोना आया था तो ये वैश्विक स्वास्थ्य संबंधी मामला था, तो ऐसे मामलों में WHO ही नेतृत्व करता है। करते हुए स्वास्थ्य अनुसंधान संबंधी एजेंडा को आकार देता है तथा विभिन्न मानदंड एवं मानक निर्धारित करता रहता है।
साथ ही WHO साक्ष्य आधारित नीति विकल्पों को स्पष्ट करता है, तो ये आपको याद रखना है, साक्ष्य आधारित नीति विकल्पों को स्पष्ट करता है। वह देशों को तकनीकी सहायता प्रदान करता है तथा स्वास्थ्य संबंधी रुझानों की निगरानी और मूल्यांकन भी करता है। WHO ने 7 अप्रैल 1948 से कार्य करना प्रारंभ किया, अतः वर्तमान में 7 अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। ये आपको ऊपर भी बताया था हमने। अब देख लेते हैं इसके उद्देश्य और कार्य क्या हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य संबंधी कार्यों पर निर्देशक एवं समन्वय प्राधिकरण के रूप में कार्य करना, संयुक्त राष्ट्र के साथ विशेष एजेंसियों, सरकारी स्वास्थ्य प्रशासन, पेशेवर समूहों और ऐसे अन्य संगठनों जो स्वास्थ्य के क्षेत्र में अग्रणी हैं के साथ प्रभावी सहयोग स्थापित करना एवं उसे बनाए रखना इसका प्रमुख काम है। सरकारों के अनुरोध पर, यानी अलग-अलग देशों की सरकारें जब अनुरोध करती हैं तो स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत करने के लिए सहायता भी प्रदान करता है। ऐसे वैज्ञानिक और पेशेवर समूहों के मध्य सहयोग को बढ़ावा देना जो स्वास्थ्य प्रगति के क्षेत्र में योगदान करते हैं। भारत में भारत द्वारा सुझाए गए कुछ सुधार, यानी भारत ने भी स्वास्थ्य संगठन को कुछ सुधार करने की सलाह दी है, वो कौन-कौन सी हैं वो भी देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय चिंता संबंधी सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल यानी public health emergency of international concern, जिसे शॉर्ट में पी एच ई आई सी घोषणा प्रक्रिया को सुदृढ़ बनाना, इसके नाम से इसे जाना जाता है। P H E I C की घोषणा करने के लिए स्पष्ट मापदंडों के साथ वास्तुनिष्ठ मानदंड तैयार करने की आवश्यकता है। ये भारत ने सलाह दिया है WHO को। घोषणा प्रक्रिया में पारदर्शिता और तत्परता पर जोर दिया जाना चाहिए, ठीक है। P H E I C का तात्पर्य एक ऐसी स्थिति से है जो गंभीर, अचानक, असामान्य और अप्रत्याशित हो। यानी भारत ने सुझाव दिया है स्वास्थ्य आपातकाल लगाने का, तो वो किस स्थिति में लगाया जाना चाहिए? जब गंभीर समस्या हो, अचानक आ जाए या असामान्य हो या अप्रत्याशित हो, तब स्वास्थ्य आपातकाल लगाया जाना चाहिए। ये भारत ने सुझाव दिया है WHO को। प्रभावित राज्य की राष्ट्रीय सीमा से परे सार्वजनिक स्वास्थ्य के निहितार्थ हों जिसमें तत्काल अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई की आवश्यकता है हो।
अब देख लेते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन और भारत। भारत 12 जनवरी 1948 को WHO का सदस्य बना। ये दोस्तों आपको याद रखना है। WHO की स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। ठीक है, ठीक है। भारत जनवरी 12 जनवरी 1948 को WHO का सदस्य बना। यहाँ पे थोड़ा दोस्तों कन्फ्यूजन हो रहा है क्योंकि जब 7 अप्रैल को स्थापना हुई तो भारत आ, कब भारत को इसके बाद सदस्य बनना चाहिए, लेकिन यहाँ पर दिया गया है 12 जनवरी 1948, तो इसे आप अभी स्किप कर दीजिएगा। ठीक है, हम आपको पहले कमेंट में बता देंगे कि भारत इसका सदस्य कब बना था। WHO का जो दक्षिण पूर्वी एशिया का क्षेत्रीय कार्यालय है वो नई दिल्ली में। अभी आपको क्षेत्रीय कार्यालय बताए थे छः, कहाँ कहाँ पर हैं। भारत में WHO द्वारा किए गए स्वास्थ्य संबंधी प्रयास, यानी WHO ने भारत में क्या क्या किया है स्वास्थ्य से संबंधित। सबसे पहले चेचक यानी स्मॉल पॉक्स, वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में भारत में दर्ज किए गए चेचक के मामलों की कुल संख्या विश्व के कुल मामलों की लगभग पैंसठ परसेंट थी। कब? उन्नीस सौ सड़सठ में। इनमें से 26,225 मामलों में रोगी की मृत्यु भी हो गई। इस घटना ने भविष्य में होने वाले अथक संघर्ष की विकट तस्वीर भी प्रस्तुत की। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में WHO ने गहन चेचक उन्मूलन कार्यक्रम यानी intensified small pox eradication programme प्रारंभ किया। WHO और भारत सरकार के समन्वित प्रयास से वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में चेचक का उन्मूलन किया गया। यानी उन्नीस सौ सड़सठ में शुरू हुआ था चेचक और उन्नीस सौ सतहत्तर में इसे समाप्त कर दिया गया। विश्व बैंक की वित्तीय और तकनीकी सहायता से WHO द्वारा वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रारंभ की गई वैश्विक पोलियो उन्मूलन पहल यानी ग्लोबल पोलियो एरेडिकेशन इनिशिएटिव के संदर्भ में भारत ने पोलियो रोग के खिलाफ मुहिम की शुरुआत की और इन प्रयासों के परिणाम स्वरूप वर्ष 2014 में भारत को एंडेमिक देशों की सूची से बाहर रखा गया। यानी भारत पोलियो मुक्त कब घोषित किया गया था? तो 2014 में घोषित कर दिया गया था। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों, आज की वीडियो में यहीं तक। आज हमने आपसे बात की WHO के बारे में, जिसमें हमने देखा कि इसकी स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, इसके सदस्य देश कौन से हैं, इसके छः क्षेत्रीय कार्यालय हैं तो वह कहाँ कहाँ पर हैं, ये भी हमने आपको बताया। इसके उद्देश्य और कार्यों पर भी हमने चर्चा की, ठीक है। और भारत द्वारा सुझाए गए कुछ सुधार भी सुझाव दिए कि भारत ने WHO को क्या-क्या सुझा सुझाव दिए हैं सुधार के लिए। PHEIC के बारे में बताया, विश्व स्वास्थ्य संगठन और भारत के संबंधों पर चर्चा की, ठीक है। और भारत में WHO द्वारा किए गए स्वास्थ्य संबंधी प्रयास कौन-कौन से रहे, जैसे कि चेचक, पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम, ठीक है। तो इसके बारे में हमने आपको बताया। दोस्तों, जो Pdf है इस वीडियो का, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पहले कमेंट में उसका उसका लिंक मिल जाएगा, जहां से डाउनलोड करके आराम से आप पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।